कथा सुनाते राम सकल गुण धाम की। ये रामायण है पुण्य कथा श्री राम की।
जय श्री राम।
आगमन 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 हुआ है राम आगमन, खिली धरा खिला गगन, महक रहा भुवन भुवन, लो हाथ में श्रद्धा सुमन। हुआ है राम आगमन, खिली धरा खिला गगन, महक रहा भुवन भुवन, लो हाथ में श्रद्धा सुमन।
उठो चलो छुओ चरण, झुका के सर करो नमन।
करो नमन।
स्वागत है आप सभी का, आप देख रहे हैं news India, मैं हूं आपके साथ गीतू चौहान। और बड़ी खबर आपको बता दें, RSS संघ चालक मोहन भागवत का अयोध्या दौरा, समारोह के प्रसाद का जायजा लेंगे मोहन भागवत। ayodhya के सरस्वती विद्या मंदिर पहुंचेंगे भागवत। और आइए उससे पहले 6 तस्वीरें हम आपको दिखाते हैं रामनगरी में किस तरह से सुरक्षा व्यवस्था है, क्या तैयारियां चल रही हैं, राम नाम की रौनक किस तरह से देखी जा रही है। तो ये तस्वीरें आप देख सकते हैं। और वहीं रामनगरी की सुरक्षा व्यवस्था को अभेद्य बनाने के लिए व्यापक इंतजाम किए गए हैं। पुरातन काल से आस्था का केंद्र रही ayodhya की सुरक्षा को लेकर हमेशा हाई अलर्ट की स्थिति रही है। वहीं सुरक्षा व्यवस्था को लेकर हमारे सहयोगी पूजा पांडे भी मौजूद हैं और लगातार चर्चा की जा रही है। उससे पहले कुछ तस्वीरें हम आपको दिखा देते हैं किस तरह से राम नाम की रौनक बनी हुई है। और ये तस्वीरें आप देख रहे हैं कि मंदिर की भव्य कलाकृति यहाँ पर बनाई जा रही है। वहीं पूरे मंदिर को फूलों से सजा दिया गया है, लाइटिंग से सजाया जा रहा है ayodhya में ram mandir को, और भव्य तैयारियां चल रही हैं। ज्यादा समय बचा नहीं है, अब कल जिस तरह से pran pratishtha होनी है तो कुछ घंटे ही बाकी रह गए हैं। ऐसे में जोश पूरा हाई है सभी का। और इसी के साथ ये 4 तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरह की तैयारियां चल रही हैं। तो ये तस्वीरें देखकर आप खुद सोच रहे होंगे कि किस तरह से तैयारियां ayodhya में है और जो देश के लोग हैं वो भी राम में हो चले हैं, भक्ति में डूबे हुए हैं। जो लोग ayodhya नहीं पहुंच पा रहे हैं उनकी भी विशेष तैयारियां हैं कल के लिए, क्योंकि जिस तरह से सुंदरकांड के पाठ का आयोजन किया जा रहा है, रामायण के पाठ का आयोजन किया जा रहा है और अपने आप में माहौल भक्तिमय बना हुआ है।
और वहीं RSS संघ संचालक मोहन भागवत का अयोध्या दौरा, समारोह के प्रसाद का जायजा लेंगे मोहन भागवत। ayodhya के सरस्वती विद्या मंदिर पहुंचेंगे भागवत। तो लगातार तैयारियां चल रही हैं। संघ चालक मोहन भागवत भी प्रसाद का तैयारियां लेने के लिए, क्या कुछ तैयारियां हैं प्रसाद वितरण को लेकर, उसका जायजा लेने के लिए ayodhya पहुंचे हुए हैं। तो तैयारियां अपने चरम पर हैं। संघ चालक मोहन भागवत भी ayodhya दौरे पर हैं। RSS संघ चालक मोहन भागवत ayodhya दौरे पर समारोह के प्रसाद का जायजा लेंगे मोहन भागवत। जो प्रसाद समारोह के बाद वितरण किया जाएगा उसकी जिम्मेदारी मोहन भागवत पर है, वो जायजा लेने के लिए पहुंचे हैं। RSS संघ चालक मोहन भागवत का यह ayodhya दौरा। और वहीं आपको बता दें कि सरयू घाट पर संतों का समागम है। आपको सीधी तस्वीर वहां से दिखाते हैं।
बनाने के लिए सबको इसमें कटिबद्ध होकर के लगना होगा। मैं इन्हीं शब्दों के साथ में मेरी वाणी को विराम देता हूँ।
अब पूर्णाहुति से पहले श्रद्धेय आचार्य बागशन जी दो शब्द।
जय जय श्री राम। आज पूरे विश्व में जो सनातन धर्म के प्रति निष्ठा रखने वाले चेहरों पर जो प्रसन्नता है, जो उल्लास है, जो उमंग है, जो हृदयों में आज उत्सव है, वह हमेशा बना रहे भगवान श्री राम की कृपा से। और उस देदीप्यमान दैवीय शक्ति का आज यहाँ पर अवतरण या प्रतिष्ठापन नहीं, अपितु पूरे विश्व में अब राम राज्य का यह प्रारंभ है। उसका यह एक तरह से कहें यह शुभ मुहूर्त, वह शुभ घड़ी आज पूज्य संतों के सानिध्य में यहाँ पवित्र इस सरयू के तट से उद्घोषणा के साथ प्रारंभ हो रहा है। तो जहाँ जो भी हैं, जैसे कहा भगवान श्री राम की जो मर्यादाएं हैं, उनके जो आदर्श हैं, हम जीवन में उतार करके पूरे विश्व को राममय बनाने के लिए हम सब आगे बढ़ें। आप सबको इस पावन अवसर प्रसन्नता के क्षण की शुभकामनाएं। जय श्री राम।
श्रद्धेय आचार्य श्री जी का भी प्रणाम श्री राम जी के चरणों में। हमारे आचार्य संजीव जी, हमारे आचार्य आलोक दास जी, हमारे पूज्य स्वामी ठाड़े ठाड़े तगड़े से आप देख रहे हैं, पूज्य स्वामी संपूर्णानंद जी महाराज और हमारे पूज्य श्रद्धेय गुरु जी लक्ष्मण जी, इतने महापुरुषों के पावन सबकी ओर से एक बार आप सबको जय श्री राम। जरा मुट्ठी बांध के जय जय श्री राम, जय सिया राम।
अब हम पूज्य रामभद्राचार्य जी महाराज जी के यहाँ जाने वाले हैं, उसके बाद मीडिया को वक्त देने मात्र 2 मिनट, मतलब 2 मिनट। हाँ, ये अशोक पुराना चेला बीच में टपक गया, सारे ही हैं। आराम से देखा, जल्दी जल्दी।
आगे बढ़ते हैं। रामनगरी की सुरक्षा व्यवस्था को अभेद्य बनाने के लिए व्यापक प्रबंध किए गए हैं। पुरातन काल से आस्था का केंद्र रही ayodhya की सुरक्षा को लेकर हमेशा हाई अलर्ट की स्थिति रही है। सुरक्षा व्यवस्था को लेकर हमारी सहयोगी पूजा मोहन पांडे ने आईजी प्रवीण कुमार से खास बातचीत की।
में सुरक्षा के कितने इंतजामात, कितना भरोसा है?
देखिए, हमने सारी तैयारियां कर ली हैं और सभी व्यवस्थाएं हम लोग सुनिश्चित करा रहे हैं और लगातार ये चूँकि काउंटडाउन है तो हम लोग लास्ट में सभी जो भी हमारे फाइनल चेक्स हैं उनको कर रहे हैं और हम आश्वस्त हैं कि सभी व्यवस्थाएं हमारी सकुशल संपन्न होगी।
सर, डाइवर्जन की कैसी व्यवस्था रहेगी? डाइवर्जन की व्यवस्था क्या रहेगी?
देखिए, ट्रैफिक डाइवर्जेंस हम लोगों ने ऑलरेडी लागू किए हैं। कल जो लोग अनुमन्य हैं वो लोग यहाँ पर आएंगे और जिनके पासेज हैं या जो लोग यहाँ पर आमंत्रित हैं, इसके अतिरिक्त जो लोग यहाँ के स्थानीय नागरिक हैं वो अपने शहर अपने घर तक तो रह सकते हैं और उनको सभी लोगों से
है ऐसे में सुरक्षा के कितने इंतजामात, कितना भरोसा है?
देखिए, हमने सारी तैयारियां कर ली हैं और सभी व्यवस्थाएं हम लोग सुनिश्चित करा रहे हैं और लगातार ये चूँकि काउंटडाउन है तो हम लोग लास्ट में सभी जो भी हमारे फाइनल चेक्स हैं उनको कर रहे हैं और हम आश्वस्त हैं कि सभी व्यवस्थाएं हमारी सकुशल संपन्न होगी।
सर, डाइवर्जन की कैसी व्यवस्था रहेगी? डाइवर्जन की व्यवस्था क्या रहेगी?
देखिए, ट्रैफिक डाइवर्जेंस हम लोगों ने ऑलरेडी लागू किए हैं। कल जो लोग अनुमन्य हैं वो लोग यहाँ पर आएंगे और जिनके पासेज हैं या जो लोग यहाँ पर आमंत्रित हैं, इसके अतिरिक्त जो लोग यहाँ के स्थानीय नागरिक हैं वो अपने शहर अपने घर तक तो रह सकते हैं और उनको सभी लोगों से हमारी अनुरोध भी किया गया है कि उनको भी कोई ऐसी स्थिति ना आए कि वो परेशान हो, तो अपने वाहन को अधिकतम संख्या में कल 6 बजे के बाद ही अपने घर से निकालें तो अच्छा रहेगा। कल सार्वजनिक अवकाश है, घर में बैठ कर के दूरदर्शन पर, टीवी पर, चैनल्स में इस पूरे भव्य कार्यक्रम को देखें। जहाँ जहाँ पे पब्लिक प्लेसेस है, LED screen है, वहाँ पर देखें। अनावश्यक इधर उधर संचलन करने की कल आवश्यकता नहीं है। ऐसे ही आप सबके माध्यम से।
आईजी प्रवीण कुमार की तरफ से आम लोगों को क्या मैसेज है? तो ये आईजी प्रवीण कुमार जिनको आप सुन रहे थे, साफ तौर पर कहते नजर आए कि हम पूरी तरीके से तैयार हैं, बस आपसे अपील है कि मर्यादाओं और अनुशासन का खास ख्याल रखें। कैमरा पर्सन कृष्णदेव के साथ मैं पूजा मोहन पांडे, ayodhya धाम।
ayodhya में 22 जनवरी को होने वाले pran pratishtha को लेकर न सिर्फ भारत में बल्कि देश भर में, विदेशों में उत्साह का माहौल है। नवनिर्मित मंदिर में भगवान राम के बाल स्वरूप के विग्रह की pran pratishtha समारोह में हिस्सा लेने के लिए बड़ी संख्या में राम भक्त ayodhya पहुंचने लगे हैं। इस पावन अवसर पर स्वामी अनंतगिरी, जो ayodhya आंदोलन के नायक रहे हैं, उन्होंने सहयोगी विवेक तिवारी से खास बातचीत की।
अब हमारे साथ हैं महामंडलेश्वर स्वामी अनंत गिरी जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है news India पर। और हमको बताया गया कि ये स्वामी वामदेव जी के अखाड़े से हैं, तो उनका तो बहुत योगदान है, उनको तो सब नमन करते हैं जिस तरह से पूरा ये आंदोलन चला। आप ये बताएं कि आज उस आंदोलन के फलस्वरूप ये हम देख पा रहे हैं भगवान का मंदिर बन रहा है, भगवान राम की pran pratishtha हो रही है। आप कितना सौभाग्यशाली मानते हैं, आप ये पल, इस पल के साक्षी हो रहे हैं?
इतना सौभाग्यशाली मानते हैं कि हमें पूज्यपाद महाराजा श्री विरक्त शिरोमणि जी महाराज की जो सेवा करने का अवसर मिला और जो समग्र आंदोलन को हमने उनकी सेवा की सन्निधि में रहते हुए देखा, आज हम ऐसा कह सकते हैं कि उन महापुरुषों का एक संकल्प पूरा हो रहा है। और वो हमारे श्री महंत जी महाराज, हमारे स्वामी विवेकानंद जी महाराज, अनेक अनेक महापुरुषों के नेत्रों से उनके हृदय में बैठ करके इस कार्य को देख रहे हैं। आपको शायद ज्ञात हो, 9 नवंबर 1989 को इस राम जन्मभूमि का शिलान्यास पूज्यपाद प्रातःस्मरणीय हमारे महाराजा श्री विरक्त शिरोमणि जी महाराज के कर कमलों से हुआ था।
जी जी,
और वह शिलान्यास का ही परिणाम है कि आज जो हम लोग शिखर देखेंगे और रामलला को उस मंदिर में विराजमान होते हुए देखेंगे। ये राष्ट्र का एक नवोदय ये प्रथम चरण है, हमारे राष्ट्र के उत्थान का ये प्रथम सोपान है। आज जब से मोदी और योगी इस सत्ता में आए हैं, तब से एक हिंदू समाज को और समग्र संत समाज को अपना छाती चौड़ा करके जीने का एक सुअवसर प्राप्त हुआ है और ये श्री गणेश हो रहा है। अभी हम अंतिम तक तो तब पहुंचेंगे जब ये समग्र देश हिंदू राष्ट्र के रूप में घोषित होगा। इससे पहले हम लोग संतोष करने वाले नहीं हैं।
धन्यवाद। तो अनंत गिरी जी जैसा कह रहे हैं कि ये प्रथम सोपान है राष्ट्र निर्माण का, विशेषकर हिंदू राष्ट्र बनाए जाने के लिए ये पहला सोपान है, ये लक्ष्य नहीं है। और आगे चलकर इस लक्ष्य की प्राप्ति भी इसी तरह से होगी जैसे पहली सीढ़ी सनातनियों ने चढ़ी है। कैमरा पर्सन सुंदरम केसरी के साथ Vivek Tiwari, news India.
Ram Mandir निर्माण करने वाली L&T की टीम से कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मुलाकात करेंगे। इससे पहले News India के संवाददाता पूजा मोहन पांडे ने board of director MV Satish से बातचीत की। इसके अलावा उन्होंने प्रोजेक्ट डायरेक्टर विनोद मेहता से भी बातचीत की।
तो राम जन्मभूमि पर ram mandir बनकर तैयार है, रामलला का विग्रह विराजमान है, pran pratishtha का इंतजार है। लेकिन pran pratishtha से पहले आपको कुछ चेहरों के साथ मिलाऊंगी, वो चेहरे जो आपको पता होने चाहिए जब आप ram mandir आए, रामलला के दर्शन करें। MV Satish हमारे साथ में हैं और विनोद मेहता जी हमारे साथ में हैं, प्रोजेक्ट मैनेजर हैं, प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं जन्मभूमि क्षेत्र के, और इसके अलावा सर डायरेक्टर हैं।
प्रोजेक्ट डायरेक्टर।
सर बहुत स्वागत news India पर। और खास बात क्या है कि कल प्रधानमंत्री जब यहाँ पर पहुंचेंगे तो L&T की टीम से मुलाकात करने वाले हैं। बहुत स्वागत सर, काम कितना चैलेंजिंग था?
काम तो बहुत ही चैलेंजिंग था, क्योंकि ये दूसरा बिल्डिंग जैसा नहीं है कि इसमें जैसा मतलब जो हम लोग स्टील यूज़ करें, ग्लास यूज़ करें या RCC जो है वो यूज़ करें, तो ये चैलेंजिंग था। प्लस इसके अलावा ये पहली बार है इतना बड़ा टेम्पल बन रहा है राम जी के लिए, तो ये by itself it was a challenge.
Challenge बहुत बड़ा था सर कह रहे हैं, लेकिन हमने उसको एक्सेप्ट किया और एक्सेप्ट किया शायद आपके मजबूत कंधों पर भरोसा करके। कैसा लगता है?
बिल्कुल, ये तो एकदम प्राउड मोमेंट है। इससे ज़्यादा हमको और सौभाग्यशाली कैसे हो सकते हैं कि जो कि हमको राम जी के जन्मभूमि पे उनका लिए मंदिर बनाने का है, तो ये तो हम रियली सौभाग्यशाली हैं। हम कंपनी के लिए, लार्सन एंड टुब्रो के लिए बहुत बहुत हम सौभाग्य धन्यवाद देते हैं कि जिन्होंने हमको ये काम करने का मौका दिया है। और चैलेंजिंग भी था काम, जो भी पहले दिन से जब हमने लिया था इसके लिए, उस समय कोविड का टाइम था, पीक कोविड, और टाइम बाउंड प्रोजेक्ट था, बेस्ट ऑफ बेस्ट क्वालिटी में देना था। मजदूरों की उस टाइम में बहुत कमी थी हमारे पास में, तो चैलेंजेस थे, लेकिन ये मालूम था कि अगर L&T नहीं करेगा तो कौन करेगा इसके लिए।
L&T नहीं करेगा तो कौन करेगा? और शायद यही वजह है कि L&T के इस परीक्षा में उत्तीर्ण होने के बाद प्रधानमंत्री खुश हैं और कल मुलाकात भी करने वाले हैं।
हाँ, प्रधानमंत्री जी को हम लोग हो सके, we are sure that he'll be very happy with what we have done, because we have done this as per drawing, designs, and also as per the instruction of the trust and all the people concerned. And I think it is his dream to see a Bhavya Ram Mandir here. So I think he'll be extremely happy to see that tomorrow. We ourselves, we come and see, though we were constructing, अभी जब उसको सजाया गया है कि लगता है, इतना खूबसूरत लगता है। We never imagine it's going to look so beautiful.
Camera person Krishnadev के साथ मैं पूजा मोहन पांडे, ayodhya धाम।
GI man of India Padmashri doctor Rajinikanth से news India संवाददाता पूजा पांडे ने खास बातचीत की। डॉक्टर रजनीकांत ने हनुमानगढ़ी के लड्डू को GI tag करवाया है। इनकी ओर से पूरे भारत से 249 GI tag आवेदन किए हैं। 2019 में इस प्रयास के लिए इन्हें पद्मश्री भी दिया गया।
अभी रिसेंटली आपने एक खबर सुनी होगी कि हनुमानगढ़ी का लड्डू जीआई टैग हो गया है, लेकिन अब आप सोच रहे होंगे कि ये टैग मिलता कैसे है और जीआई टैग एग्जैक्टली होता क्या है। तो इसका जवाब देने के लिए हमारे साथ खुद GI man of India Rajinikanth, doctor Rajinikanth Padmashri हैं, ये हमारे साथ में मौजूद हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका और बहुत शुक्रिया ayodhya के लड्डू को जीआई टैग करवाने के लिए। सबसे पहले सर, ये यात्रा कैसे शुरू हुई और कैसे आप इस सफर पर निकल पड़े?
देखिए, मैं मूलतः वैज्ञानिक रहा काशी विश्वविद्यालय में और 5 वर्ष हमने गंगा वाटर पोल्यूशन में काम किया। बाद में सामाजिक प्रदूषण को दूर करने के लिए हम 33 साल पहले समाज सेवा के क्षेत्र में चले आए। वीमेन इकोनॉमिक एम्पावरमेंट पर हमने काम करना शुरू किया और बच्चों के एजुकेशन में। भारत की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत को बचाने और बढ़ाने के लिए 2003 में एक कानून भारत में बना, स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी जी के नेतृत्व में पार्लियामेंट से पास हुआ, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग का, और वो यात्रा उसी समय से शुरू हुई। 2006 में जब बनारस साड़ी के ऊपर में खतरा मंडराने लगा तो उस समय हमने निर्णय लिया कि इसको जीआई टैग कराना होगा तभी ये बचेगा। 2007 में हमने जीआई का आवेदन फाइल किया चेन्नई की कोर्ट में और दो साल की लंबी कानूनी लड़ाई के बाद बनारस की साड़ी को जीआई का दर्जा प्राप्त हुआ। अभी तक हमने भारत में 249 जीआई टैग फाइल करवाया 22 राज्य से, जिसमें 90 को प्राप्त हो चुका है और आने वाले 6 महीने से 1 वर्ष के अंदर में वो सभी 249 जीआई टैग में शामिल होंगे और इसी के लिए भारत सरकार ने 2019 में पद्मश्री से सम्मानित।
ayodhya में रामलला की pran pratishtha से पहले सभी तैयारियां हो गई हैं और साध्वी विद्यागिरी से news India संवाददाता ने खास बातचीत की। आइए आपको सुनाते हैं।
ayodhya के मणि पर्वत स्थित टेंट सिटी में हम लोग हैं और भारतवर्ष के तमाम महामंडलेश्वर धर्माचार्य इस टेंट सिटी में रुके हुए हैं, जो कल के आयोजन में यहाँ से वहाँ पहुँचेंगे। हमारे साथ हैं विद्या गिरी जी, आप भी पंचायती अखाड़े से जुड़ी हुई हैं, दिल्ली से का प्रतिनिधित्व करती हैं। हमें बताएं कि आप ayodhya तो पहले आई ही होंगी, इस बार जब आप ayodhya आई हैं 22 तारीख के लिए तो कुछ अलग सा अनुभव हो रहा है।
हाँ भाई, आज हम जब यहाँ आए तो हमारे सभी संत महापुरुषगण, इनका एक अनोखा अलहद दिखाई दे रहा। ayodhya तो हम बचपन से आते रहे, मनीराम दास जी महाराज की छावनी में, हनुमानगढ़ी में और भी कई कई जगह आते रहे, क्योंकि बचपन से कथाकार भी हैं। और श्री पंचायती अखाड़ा महानिर्वाणी से महामंडलेश्वर और दिल्ली संत महामंडल में अध्यक्ष के रूप में भी रहे, 5 वर्ष कार्य किया अभी जून तक, अब मार्गदर्शक मंडल में। तो ये सारा कुछ देखने के बाद मैंने महसूस किया कि भारत देश आज उस अपनी स्वप्न कि जो एक मंगलमय धारणा हमारे भक्तों ने संजो के रखी थी कि रामलला का दर्शन होगा, रामलला का भव्य मंदिर बनेगा, वह साकार होते हुए दिखाई दे रही।
ayodhya को विश्व की धार्मिक राजधानी बनाने की बात कही जा रही है, आपको लगता है कि इस दिशा में आगे बढ़ना चाहिए सरकार को भी और लोगों को भी?
राजनीतिक रूप से या संविधान के रूप से हम कुछ नहीं कह पाएंगे इस विषय में, लेकिन इतना जरूर कहेंगे कि हम सारे करोड़ों अरबों जनता के, विश्व की जनता के हृदय स्थल में आज ये राजधानी बन चुका है और बना रहेगा, क्योंकि ऐसा मंगल अवसर।
धन्यवाद। तो ये भाव है भगवान राम के प्रति, ayodhya के प्रति, अवधपुरी के प्रति, ayodhya को विश्व की धार्मिक राजधानी बनाया जाए। और जो बदली हुई ayodhya इस समय लोगों को दिखाई दे रही है, चाहे वो धर्माचार्य हों जो बरसों से ayodhya आते जाते रहे हों, लेकिन अब जब वो आए हैं भगवान की pran pratishtha समारोह में और जो ayodhya का दर्शन उन्हें इस वक्त हो रहा है वो अपने आप में अद्भुत है, ये बात वो खुद भी मानते हैं। कैमरा पर्सन सुंदरम केसरी के साथ मैं विवेक तिवारी, news India.
यहाँ पर रुकेंगे एक ब्रेक के लिए, ब्रेक के बाद खबरें जारी हैं।
सुनाते राम सकल गुण धाम की, ये रामायण है पुण्य कथा श्री राम की।